सभी को नमस्कार। Chandrabhan Prajapati, lecturer mechanical engineering, government polytechnic Bargarh Chitrakoot. आज सभी छात्र छात्राओं को एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी देने के लिए मैं आपके सामने हूँ। तो इसमें जा महत्वपूर्ण जानकारी ये covid vaccination के संबंध में है। कल 9 जून को जिलाधिकारी महोदय चित्रकूट के अध्यक्षता में एक मीटिंग हुई थी, जिसमें आईटीआई, पॉलीटेक्निक और जो महाविद्यालय हैं जनपद के, उनके प्रधानाचार्यों को या वहाँ के जो अधिकारी हैं उनको बुलाया गया था। covid19 vaccination के संबंध में जो छात्र छात्राएँ हैं वहाँ पर अध्ययनरत, उनके covid19 उनका वैक्सीनेशन कराने के संबंध में। तो संस्था प्रतिनिधि के रूप में मैं वहाँ पर गया था, उपस्थित रहा था। तो डीएम सर ने बहुत कुछ बहुत महत्वपूर्ण बातें उसमें बताई और कहीं वो बातें मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप स्वस्थ होंगे, घर में कुशल मंगल से होंगे। तो इसी बात की शुरुआत करते हैं। आप सभी जानते हैं कि covid19 या जिसको हम कोरोना के नाम से जानते हैं, विकराल रूप ले रखा है। काफ़ी दिनों से पूरा संपूर्ण लॉकडाउन रहा। ज़्यादातर सभी छात्र छात्राएँ घर पर रहकर स्टडी कर रहे हैं, ऑनलाइन पढ़ाई कर रहे हैं। इस समय जो बहुत तीव्र गति से जो सरकार की मंशा है वो सभी को ये सुरक्षा कवच के रूप में ये वैक्सीनेशन कराने की यानी टीकाकरण करने की चल रही है। तो बहुत तेज़ी से टीकाकरण अभियान चलाए जा रहे हैं और गवर्नमेंट के जो भी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र हैं या सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र हैं या जिला अस्पताल हैं, वहाँ पर सभी जगह टीकाकरण का कार्यक्रम बहुत तेज़ी से चल रहा है। तो डीएम सर ने एक महत्वपूर्ण बात तो ये कही कि जो भी जैसे पॉलीटेक्निक हैं, आईटीआई हैं, महाविद्यालय हैं, तो वहाँ के जो शिक्षक हैं वो पहले अपना टीकाकरण करा लें और वो टीकाकरण कराने के बाद वो अपने यहाँ जो बच्चे अध्ययनरत हैं जिनकी आयु 18 वर्ष या उससे अधिक है, तो वो अपना टीकाकरण अवश्य करा लें। तो इस संबंध में उन्होंने एक बड़ी महत्वपूर्ण बात ये कही कि जैसे अगर किसी संस्थान के आसपास बच्चे रह रहे हैं और 100, 150, 200 बच्चे यदि हो जाते हैं, तो वो अगर हम एक लेटर लिख देते हैं डीएम सर के यहाँ या सीएमओ के यहाँ, तो वहाँ से एक टीम आकर के सभी बच्चों का और साथ में स्टाफ का भी वैक्सीनेशन यानी टीकाकरण एक साथ कर देंगे और डेट और समय हम जो भी उनको बता देंगे। तो उन्होंने और इसके साथ साथ उसमें डिप्टी सीएमओ भी आए हुए थे, उन्होंने एक बड़ी महत्वपूर्ण बात कही कि covid19 से बचने का सिर्फ एकमात्र रास्ता यही है कि हम जितनी जल्दी हो सके सुरक्षा कवच प्राप्त कर लें। सुरक्षा कवच किस चीज़ का? ये जो कोरोना का टीका इस समय लगाया जा रहा है, यानी कि वैक्सीनेशन कराया जा रहा है। तो हम सभी को वैक्सीनेशन कराना है, इस बात का सभी को ध्यान रखना है। तो जो भी छात्र छात्राएं, चूँकि संस्थानों में छात्र छात्र छात्राएं इस समय नहीं आ रहे हैं, गवर्नमेंट के जो इंस्ट्रक्शंस हैं इस समय ऑनलाइन पढ़ाई के हैं, तो सभी बच्चे अपने घरों पर रह कर के पढ़ाई कर रहे हैं। तो मेरा आपको यही सलाह है कि आप जहाँ भी रह रहे हैं, आसपास आपके सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र, जिला अस्पताल या प्राथमिक केंद्र होंगे, आप वहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन पहले ऑनलाइन कराइए और वहाँ जा कर के अपना टीकाकरण आप करा सकते हैं यदि आपकी आयु 18 वर्ष से ऊपर है। तो गवर्नमेंट की एक वेबसाइट है जहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन कराना है। आप देखिए CoWIN dot G O V dot in, C O W I N, CoWIN dot G O V dot in, ये वेबसाइट है जहाँ पर आपको ये वेबसाइट आपको ओपन करना है। अपने मोबाइल पर आप खोल लीजिए। वहाँ पर आप देखिए ये लिखा है register oblique sign in yourself. तो फर्स्ट टाइम रजिस्टर कर रहे हैं तो जब आप इस पे बटन पे क्लिक करेंगे तो एक नंबर आपका मोबाइल नंबर मांगेगा, तो वो मोबाइल नंबर आप दे देंगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी जब आप उसमें एंटर करेंगे तो फिर आपका फॉर्म खुल जाएगा। उसमें आपका नाम और आधार या पैन जो भी पहचान है, पहचान पत्र संख्या और ये आपका मेल है फीमेल है, इस तरीके की चीज़ें पूछेगा। आप डिटेल पूरा भर दीजिए, आप रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। तो उसके बाद वो स्लॉट चूज़ करने को कहेगा। स्लॉट चूज़ मतलब किस जगह पर वैक्सीन कितनी मात्रा में उस दिन उपलब्ध हैं, तो वो आप जब जिस दिन आप जाना चाहते हैं आप अपने आसपास देख लीजिए और उसी हिसाब से जा कर के अपना टीकाकरण करा लीजिए। तो उसके बाद आप देखिए एक और बहुत महत्वपूर्ण आप जानकारी मैं आपको दे रहा हूँ, ये अपने आसपास पिन कोड के आधार पर कितने कहाँ पर कौन कितनी वैक्सीन उपलब्ध हैं, कहाँ कहाँ पर वैक्सीन लगाई जा रही हैं, या कोरो, कोरोना या covid19 के संबंध में ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन प्राप्त करने के लिए गवर्नमेंट ने एक हेल्प डेस्क भी बना रखा है, व्हाट्सअप हेल्प डेस्क डेस्क। तो व्हाट्सअप हम सभी चलाते हैं, तो व्हाट्सअप में इस नंबर को जो ये आपके सामने स्क्रीन पर दिख रहा है, सिंपल सा नंबर है नब्बे तेरह फिर पंद्रह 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 तीन बार है, यानी पंद्रह तीन बार है, तो नब्बे तेरह पंद्रह पंद्रह पंद्रह। ये आप व्हाट्सअप में अपने जैसे कॉन्टैक्ट में सेव करते हैं किसी परिचित का नाम और मोबाइल नंबर, वैसे ही आप सेव कर लीजिए। तो व्हाट्सअप में जब आप इसको खोलेंगे तो मैंने जैसे वैक्सीनेशन इन्फो के नाम पर इस नंबर को सेव कर रखा है। तो जैसे ही आप व्हाट्सअप में जैसे हम सभी दूसरे का खोल ए, मैसेज करने के लिए खोलते हैं, तो जब आप इस नंबर को आप खोलेंगे, जैसे मैंने वैक्सीनेशन इन्फो के नाम पे सेव कर रखा है, तो उस पर आप अपना पिन कोड जब एंटर कर देंगे, जैसे यहाँ का बरगढ़ का मैं बात करूँ तो पिन कोड 210 208 है, तो जैसे ही मैं एंटर करूँगा तो आसपास जहाँ भी वैक्सीनेशन हो रहा होगा वहाँ के सेंटर का नाम और वहाँ पर किस दिन कितने स्लॉट्स अवेलेबल हैं, कितनी वैक्सीन लगाई जा रही हैं और कौन सी वैक्सीन, कोवैक्सीन या कोविशील्ड लगाई जा रही है, इसकी सारी पूरी जानकारी आपको उसमें मिल जाती है। तो ये बहुत अच्छा है, आप मैंने इसको ट्राई किया है, मैं इसको करता हूँ, आप लोग भी इसको ट्राई करिए। ये बहुत ही अच्छी सुविधा है जो गवर्नमेंट ने इसमें व्हाट्सएप में हेल्प डेस्क के नाम पर इसमें दी है। तो अब आप covid19 के विषय में जानते हैं, भले ही आप टीकाकरण कराने जा रहे हो लेकिन फेस मास्क लगाना और निरंतर अपने हाथ धोते रहना, सैनिटाइज़र का प्रयोग करते रहना, सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करना। गवर्नमेंट ने या स्वास्थ्य विभाग ने जो भी मानक तय किए हैं, जो भी प्रोटोकॉल्स तय किए हैं, वो हमको सबको फॉलो करना है। डियर स्टूडेंट्स, ये सब हमारे हित के लिए है। तो मेरा आपसे ये अनुरोध है कि आप लोग स्वस्थ रहें और वैक्सीनेशन जितनी जल्दी हो सके आप लोग करा लें। मीटिंग में डीएम सर ने ये बात कही। इसके अलावा डिप्टी सीएमओ आए थे और जनपद के विभिन्न महाविद्यालयों, आपके आईटीआई और पॉलीटेक्निक संस्थानों से भी जो प्रतिनिधि थे वहाँ पर पहुँचे थे। राजकीय पॉलीटेक्निक बरगढ़ के प्रतिनिधि के रूप में मैं वहाँ पर मीटिंग में गया था और वहाँ मैंने उनकी सारी बात सुनी। तो डीएम सर का यही कहना था कि आप अपने स्टाफ अपना वैक्सीनेशन करा लें और वैक्सीनेशन कराने के साथ साथ बच्चों को लगातार प्रोत्साहित करते रहें जो 18 वर्ष या उससे अधिक के हैं कि वो भी अपना वैक्सीनेशन करा लें, क्योंकि इस बीमारी से बचने का यही एकमात्र रास्ता है और कोई रास्ता नहीं है। अभी लॉकडाउन की वजह से वेब काफ़ी हद तक थमी है, सेंटर्स पर ज़्यादा भीड़ भी नहीं है, लिमिटेड आदमी पहुंच रहे हैं, आप लोग भी पहुंचकर आसानी से वैक्सीनेशन करा सकते हैं। इसके अलावा जो डिप्टी सीएमओ वहाँ उपस्थित थे, उन्होंने एक बात और कही कि अगस्त के प्रथम या द्वितीय सप्ताह तक तीसरी लहर भी आ सकती है, जो कि बहुत भयानक हो सकती है और उसमें बहुत अफरा तफरी का माहौल होगा। उस समय फिर टीकाकरण के लिए लोग एकदम से भागेंगे, सेंटर्स में जाने की कोशिश करेंगे तो भीड़ भाड़ बहुत, कई कई बार शुरुआत में जब बहुत ज़्यादा टीकाकरण शुरू हुआ था तो सुबह से लोग लाइन में लगते थे और कई कई घंटों लाइन में लगना पड़ता था, तब नंबर आता था। इस समय आसानी से वैक्सीन लग रही है और government free of cost vaccine लगा रही है, कोई भी चार्ज आपसे नहीं ले रही है, इसलिए किसी की बातों में मत आइए। हाँ, यदि आपको कोई प्रॉब्लम है, कोई समस्या है, तो जो मेडिकल एक्सपर्ट हैं, जो डॉक्टर्स हैं, आप उनसे सलाह लीजिए, अपनी बात बताइए। यदि आपको कोई समस्या दिक्कत है तो वो आपको बताएंगे कि आपको टीका लेना चाहिए या टीका नहीं लेना चाहिए। खुद से आप सारा चीज़ों को डिसाइड मत करिए किसी के कहने से या किसी के सुनने से या सुनी सुनाई बातों पे। गवर्नमेंट के जो ऑथेंटिक सोर्स हैं, आप उन्हीं पर विश्वास करिए। ये देखिए, मैं भी टीकाकरण नौ तारीख को ही करा लिया हूँ। ये मेरा टीकाकरण कार्ड है, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र मऊ में मैंने कराया है। आपको ये इसलिए बता रहा हूँ, बच्चों, जब कोई बात होती है जैसे बताते हैं तो बच्चे ही कई बार पूछ लेते हैं कि सर आप हमको तो कह रहे हैं टीकाकरण कराने के लिए, आपने कराया कि नहीं कराया। तो बच्चों मैं बता रहा हूँ, मैंने भी टीकाकरण करा लिया है, कोई भी दिक्कत समस्या नहीं होती है, ना मुझे फीवर आया है, ना ही किसी तरह की कोई प्रॉब्लम हो रही है। आप आसानी से जाएंगे, सुई भी नहीं चुभती है, पता भी नहीं चलेगा, आपका टीकाकरण हो जाएगा। और टीकाकरण के लिए जाते समय जो भी पहचान पत्र आपने रजिस्ट्रेशन के समय ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जब आपने किया था, जो भी पहचान पत्र के लिए आपने लिखा था उसमें जैसे पैन कार्ड के लिए था या आधार के लिए था, तो वो आप पहचान पत्र लेकर के ज़रूर जाइए। और मोबाइल नंबर जिससे रजिस्ट्रेशन कराया है उस मोबाइल को भी आप साथ में लेकर जाइए, क्योंकि उसमें ओटीपी रहता है, वो कई बार बताना पड़ता है, ओटीपी या सीक्रेट कोड होता है उसको बताना पड़ता है। तो बच्चों we are all in this together, हम सब इसमें साथ साथ हैं, हम इस जंग को जीतेंगे। तो बच्चों, मेरा आपको फिर से अंत में मैं यही कहूँगा कि ये जो सुरक्षा कवच है covid19 के अगेंस्ट में, covid19 से बचने के लिए, कोरोना से बचने के लिए, उसको हम सबको प्राप्त करना है। बच्चों, आप भी टीका अपने आसपास कहीं भी जहाँ भी लग रहे हो, जो जानकारी मैंने दी है उससे लगवा लीजिए। कोई दिक्कत आ रही है तो जैसे ही संस्था खुलने का आदेश होता है, आप लोग अगर यहाँ आते हैं कहते हैं तो डीएम सर ने यही चीज़ बोली है कि आप लोग इकट्ठा बता दीजिए कि सौ, डेढ़ सौ, दो सौ कितने बच्चे हैं, डेट और टाइम बता दीजिए, स्वास्थ्य विभाग की टीम आकर के यहाँ पर टीकाकरण कर देगी। लेकिन जब तक संस्था खुलने की उम्मीद नहीं है, आप लोग अपने घर के आसपास हर जगह टीकाकरण अभियान बहुत तेज़ी से चल रहा है। प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र, जिला अस्पताल, कई जगह पर आंगनवाड़ी केंद्रों में भी कुछ कुछ जगहों पर ये सारा टीकाकरण अभियान तेज़ी से चल रहा है। आप कहीं पर भी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराइए। आप सब लोग बहुत टेक्निकल एक्सपर्ट हैं, आप आसानी से रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। फिर भी कोई दिक्कत आती है तो आप मुझसे पूछ लीजिए, मैं टीके रजिस्ट्रेशन प्रोसेस की पूरी जो प्रोसेस है, वो प्रक्रिया है, वो मैं पूरी आपको समझा दूंगा। तो स्वस्थ रहिए, इसी तरह से आप घर में अध्ययन करते रहिए, सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहिए और अपना पढ़ाई अध्ययन में लगे रहिए, लेकिन साथ साथ में ये सुरक्षा कवच आप ज़रूर प्राप्त कर लीजिए। तो आज के लिए बच्चों thank you very much. Next video में फिर एक महत्वपूर्ण जानकारी के साथ मैं आपसे दोबारा मिलता हूँ। Thank you very much.